नमस्कार दोस्तों, अनिल सांगवान सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel all coin पर। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे हम आज CopyProtrader के बारे में, उसके प्लान के बारे में इन शॉर्ट में बात करेंगे। दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, या आप मेरे ग्रुप में हैं तो ग्रुप में मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ ऐसा ऐसा यूज़र इंटरफेस आएगा, ठीक है। यहाँ पे मेरा नाम, मेरे मेल आईडी और मोबाइल नंबर ऊपर दिख जाएगा, ठीक है। और थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे साइन अप का बटन है, साइन अप के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा यूज़र इंटरफेस है जो आपको सामने आएगा। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, last name, telephone, mail ID, ठीक है। थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको अपनी तरफ से यूज़र नेम सेलेक्ट करना है, पासवर्ड डालना है, कंफर्म पासवर्ड करना है, ठीक है। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको सेल्फ, आ, जो आपने यूज़र नेम डाला है आप वो भी डाल सकते हैं, या अलग भी अपना रेफरल लिंक में जो आपका नाम शो हो, आपका रेफरल लिंक शो हो, उसके हिसाब से यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, अपना यूज़र नेम भी डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको बिटकॉइन वॉलेट एड्रेस डालना है आपका, जो इनका सात लेवल का प्लान है उससे जो आपको बेनिफिट आएगा वो यहाँ पे आपको डायरेक्ट बीटीसी सेंड करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे नीचे आके यहाँ पे टिक पे क्लिक करके और नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। जैसे ही फॉर्म फिल अप करके आप यहाँ पे टिक पे बटन करके नेक्स्ट पे बटन पे क्लिक करते हैं, आपको कंफर्मेशन पूछेगा कि हाँ ये जो आपने इन्फॉर्मेशन दी है ये आपकी सही है कि नहीं है। और अगर ये इन्फॉर्मेशन सही है तो सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए ये सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट, आपकी मेल आईडी पे एक लिंक जाएगा, कंफर्मेशन लिंक जाएगा, उसको कंफर्म भी कर देना है और इन्फॉर्मेशन, आ, मेल जाएगा। और यहाँ पे देखिए आपको 99, अब प्लान की बात करते हैं कि इनका प्लान क्या है। ये दोस्तों 99 डॉलर का फीस लेते हैं इन बीटीसी के रूप में। आपको यहाँ पे बिटकॉइन एड्रेस दिखेगा, इस एड्रेस पे ये जहाँ इतना बीटीसी दिखाए ये सेंड कर देना है। अब बात ये है कि आप यहाँ पे कितना भी फंड रखिए, एक हज़ार डॉलर डॉलर रखिए या फिर दस हज़ार डॉलर रखिए, आपका फीस महीने का इतना ही कटेगा। और ये मंथली तीन चार महीने का मैंने जो कैलकुलेशन किया है इनका देखा है, बीस परसेंट से ऊपर आया है, बीस परसेंट से नीचे नहीं आया है। बीस भी आया है, तीस भी आया है, पैंतीस भी आया है, चालीस भी आया है। तो मेरे हिसाब से अगर दर टेन परसेंट भी मिनिमम मान के चलें तो भी बेस्ट है, लेकिन बीस परसेंट इनका सही आया है, ठीक है। तो दोस्तों नाइन्टी नाइन का जो इनका हम पेमेंट कर देते हैं, उसके बाद हमारा ट्रेड स्टार्ट हो जाता है और हमें अपना बाइनेंस अकाउंट में फंड रखना है, उसका एपीआई जनरेट करना है। Api key कैसे जनरेट करना है वो मैंने पहले वीडियो डाल रखा है। ऊपर आई बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको वो, वो वीडियो मिल वीडियो मिल जाएगा एपीआई कैसे क्रिएट करना है। हम ये जैसे ही पेमेंट कर देते हैं हमारा लोग अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा और हमारा ट्रेड स्टार्ट हो जाएगा। हमें हमारे वो बाइनेंस अकाउंट में फंड रखना है। दोस्तों मिनिमम का एक हज़ार डॉलर रखिए, क्योंकि अगर आप रखते हैं पाँच सौ डॉलर तो ये जो नाइन्टी नाइन का हम फीस पे करते हैं तकरीबन इतना ही रिकवर समथिंग हो जाएगा। मिनिमम रिकमेंड करूँगा कि आप मिनिमम एक हज़ार डॉलर रखिए, ऊपर कितना भी रख सकते हैं। लेवल क्या है, आप किसी को इनवाइट करते हैं तो आपको 21 डॉलर आपको डायरेक्ट रेफरल मिलेगा, कितने भी अनलिमिटेड डायरेक्ट कीजिए, और सात लेवल तक हर लेवल से सात सात डॉलर पर मंथ मिलेगा आपको। जैसे ही आपके डाउन में कोई भी एक्टिवेट करता है पर मंथ, उससे डायरेक्ट से 21 तकरीबन यूएसडीटी मिलेगा आपको, और बाकी हर लेवल से सात यूएसडीटी मिलेगा पर मंथ, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा प्लान है। यहाँ पे रिस्क फैक्टर की बात करें तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे Spot trading करते हैं ये। अगर Spot trading में मान लो हमने रखा वहाँ पे है एक हज़ार यूएसडीटी, तो एक हज़ार यूएसडीटी का वो Spot trading करेंगे तो कुछ ना कुछ Coin तो वो बाय करके रखेंगे ना। तो अगर मान लो मार्केट डाउन भी रह जाता रह जाता है, मार्केट डाउन हो जाता है तो कितना लॉस होगा, दो परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट, दस परसेंट। लेकिन हमारा फंड है वो जीरो होने के चांस बिल्कुल कम है, ना के बराबर है, क्योंकि Spot trading में रिस्क बिल्कुल कम रहता है। अगर हम बजाय बात करें फ्यूचर trading की तो वहाँ पे फंड लिक्विड होने के भी चांस रहते हैं, लेकिन जो Spot trading है इसमें मान लो हमारे पास जैसे मैंने बताया एक हज़ार यूएसडीटी है, तो उन्होंने सौ यूएसडीटी का कोई Coin बाय किया, ट्रेड लगाया, और उसी टाइम मार्केट डंप हो गया, डाउन हो गया, तो पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट इतना ही मार्केट जा डाउन जा सकता है। और बाद में वो फिर इसको अगर रिकवर हो, हो जाता है तो मार्केट को रिकवर भी कर देते हैं।
तो इसलिए रिस्क बहुत कम है। और फंड कहाँ रखना है, आपके अपने ऑलरेडी जो आपने बाइनेंस अकाउंट बनाया हुआ है उस बाइनेंस अकाउंट में फंड रखना है। एपीआई के थ्रू क्रिए ये trading करते हैं, तो हमें यहाँ पे एपीआई का भी सेटिंग करना रहता है, वो कहाँ करना रहता है। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही आप अपना पेमेंट कर देते हैं इनका 99 यूएसडीटी का, उसके बाद आपको आपके डैशबोर्ड में जाना है। ये तीन लाइन है, इस इन पे क्लिक करना है। इन पे क्लिक करके माई डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। माई डैशबोर्ड पे क्लिक करके एक्सचेंज सेटिंग में जाना है। एक्सचेंज सेटिंग में जाके यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेंगे, यहाँ पे एक्सचेंज सेलेक्ट करना है, कौन सा एक्सचेंज है। ये दोस्तों तीन एक्सचेंज में आप इन तीन एक्सचेंज में किसी का भी एपीआई क्रिएट करके और trading स्टार्ट कर सकते हैं, क्राकन, हिट बीटीसी और बाइनेंस। तो मैं यूज करता हूँ बाइनेंस, और आपको प्रेफर भी करूँगा कि आप बाइनेंस यूज कीजिए क्योंकि अब काफ़ी अच्छा एक्सचेंज है, secure माना जाता है। ठीक है, बाकी आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, उनमें भी रख सकते हैं। यहाँ पे आपको कितना डॉलर का, जितना आपका डॉलर है उसमें से कितने परसेंट का आप एक ट्रेड लगाना चाहते हैं, कौन सा आप ट्रेडर सेलेक्ट करना चाहते हैं, इसी हिसाब से यहाँ पे आप उसके बाद यहाँ पे आपका एपीआई की डालना है और यहाँ पे सीक्रेट की डालना है। एपीआई की और एपीआई सीक्रेट की दोनों जनरेट करके वो मैंने वीडियो डाल रखा है, आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके देख भी कर सकते हैं कैसे एपीआई जनरेट करना है। और फिर यहाँ पे हिट बीटीसी का भी है, इसके डाउन में बाइनेंस का है। यहाँ पे एपीआई की सीक्रेट की डाल के और सबमिट कर दीजिए, कुछ ही देर में आपका ट्रेड स्टार्ट हो जाएगा। और सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है दोस्तों, आपको ट्रेड लाइव दिखेगा, क्या ट्रेड लगा रखा है, क्या चल रहा है, आप उसको सेल्फ कैंसिल भी कर सकते हैं। आपका अकाउंट में आपका फंड आपके अकाउंट में रहेगा, किसी टाइम ट्रेड को क्लोज करके और पूरा फंड withdrawal कर सकते हैं। इनका फीस एक महीने का है 99 यूएसडीटी का, डायरेक्ट रेफरल है 21 यूएसडीटी मिलेगा आपको, और सात लेवल का इनकम सात यूएसडीटी पर लेवल से आपको पर रेफरल का मिलेगा। तो बिल्कुल सिंपल प्लान है, रिस्क कम है, अपने बिहाफ पे स्टडी कीजिए। दोस्तों हम जो भी इंफॉर्मेशन और या जो भी वीडियो बनाते हैं एज ए इंफॉर्मेशन बेस बनाते हैं, हमारा कोई भी वो नहीं रहता है कि हम आप हमारे कहने से आप इन्वेस्टमेंट करें। सेल्फ स्टडी ज़रूर करें, चाहे प्रोजेक्ट कोई हम बता रहे हैं, चाहे फ्री का हो चाहे पेड हो, अपनी सेल्फ स्टडी ज़रूरी है, सेल्फ स्टडी कीजिए। हमारा चैनल या हम आपके इन्वेस्टमेंट की कोई गारंटी नहीं देते हैं। ये दोस्तों हर प्रोजेक्ट में ऐसा ही रहता है, सेल्फ स्टडी सबसे ज़रूरी है। और ये जो प्रोजेक्ट है इसका हम क्यों बता रहे हैं, क्योंकि एक बिहाफ पे Binance exchange में अपना फंड रखना है, और उससे एपीआई के थ्रू trading करवाना है, वो भी स्पॉट में। जैसा पहले मैंने बताया कि Spot trading risk का चांस बिल्कुल कम रहता है, इसलिए आप अपने सेल्फ स्टडी और अपने बिहाफ पे ज़रूर करें। अगर अच्छा लगे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से रजिस्ट्रेशन करके ट्रेड स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।